Hello guys, this is Swadesh Singh and now you watching Crypto Beginner. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे bitbns hack के बारे में। तो ये वीडियो आपको क्यों देखना चाहिए, मुझे मालूम है आप में से बहुत सारे लोग जो Binance यूज करते हो, बहुत सारे लोग कॉइन डीसीएक्स हो, ऐसे बहुत ही कम ही लोग हो जो यहाँ पे आप bitbns यूज करते हो। तो ये वीडियो देखने के बाद आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा, आपको रिसर्च करने में थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी कि आपके लिए यहाँ पे जो exchange करते हो वो यहाँ पे बेस्ट है। exchange का यहाँ पे कंपैरिजन करना आपके लिए यहाँ पे थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। अगर जो आप अगर जो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पे आप सुबह से जितनी भी ट्वीट्स यहाँ पे देख रहे हैं, जितने भी आर्टिकल देख रहे हैं, बहुत सारे यहाँ पे लोग ट्वीट कर रहे हैं। तो ये जो ट्वीट स्टार्ट होना स्टार्ट हुए यहाँ पे, इस ट्वीट के बाद यहाँ पे सारे ट्वीट स्टार्ट हो गए। ये एक यहाँ पे प्रोफाइल है ZachXBT नाम से, और ये प्रोफाइल काफ़ी पॉपुलर है। इसके अराउंड तीन सौ चौंसठ पॉइंट फाइव के फॉलोअर हैं। और यहाँ पे इन्होंने कहा let's call out the crypto exchange Bitbns for hiding 7.5 million dollar hack from their user on February एक दो हज़ार बाईस and then proceeding to tell him them it was a system maintenance. इनका कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे बाईबिट हैक हो चुका है और उसके यहाँ पे 7.5 मिलियन डॉलर फंड जा चुके हैं। और यहाँ पे bitbns कह रहा है कि वो यहाँ पे एक सिस्टम मेंटेनेंस था। इन्होंने एक एड्रेस भी यहाँ पे दिया है जो कहा रहा है, कह रहे हैं कि यहाँ पे ये बाईबिट का है। और यहाँ पे इन्होंने एक अपने ट्वीट में एक स्क्रीनशॉट भी पोस्ट किया है bitbns का। यहाँ पे 2022 का, जब यहाँ पे bitbns ने कहा था system maintenance in progress, we have identified the issue and working with AWS to resolve it. तो यहाँ पे इस ट्वीट में यही कह रहा है कि इसने ये ट्वीट करके यहाँ पे इस फंड को, इस हैक को हाइड करने का ट्राई किया है यूजर्स के साथ। तो यहाँ पे अगर जो हम इस एड्रेस के अकॉर्डिंग इसको अगर जो हम यहाँ पे ईथर स्कैन पे देखें तो ये जो एड्रेस यहाँ पे देख सकते हैं रिपोर्ट किया जा चुका है। ये जो ZachXBT अभी हमने जो प्रोफाइल दिखाई, इसी प्रोफाइल के थ्रू यहाँ पे इस एड्रेस को रिपोर्ट किया। आप ये मत समझना कि ये ईथर स्कैन की तरफ से रिपोर्ट किया गया है या फिर विटालिक की तरफ से रिपोर्ट किया गया है। ये इस प्रोफाइल जो अभी हमने आप दिखाया जिसने डेटा एनालिसिस करके ये यहाँ पे एलिगेशन लगाए हैं bitbns को कि bitbns hack हो चुका है, उसके यहाँ पे 7.5 मिलियन डॉलर यहाँ पे जा चुके हैं। अगर जिसमें थोड़े ट्रांजेक्शन देखें टोकन ट्रांसफ़र TRC20 पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ट्रांसफ़र यहाँ पे मूव हुए हैं। ये आप यहाँ पे पब्लिकली देख सकते हैं। अगर जो हम बात करें यहाँ पे इस एड्रेस के बारे में, क्या ये जो एड्रेस है यहाँ पे 100% यहाँ पे ये bitbns का है? तो गाइस यहाँ पे ऐसा नहीं है। इसने एक यहाँ पे बहुत सारा डेटा एनालिसिस करके एक यहाँ पे गेस किया है और यहाँ पे ये अनाउंस किया है कि यहाँ पे जो बाईबिट है वो यहाँ पे इतने टाइम पहले यहाँ पे हैक हो चुका था।
तो अगर आप ट्रांजैक्शन भी देखें तो ट्रांजैक्शन भी यहाँ पे दो सौ बानवे डेज़ पहले की हैं, यानी जो इसने डेट यहाँ पे बताई है उसी दिन की यहाँ पे ट्रांजैक्शन है, जब यहाँ पे फंड इस वॉलेट से दूसरे वॉलेट में यहाँ पे मूव कर रहा था। तो इसने काफ़ी रिसर्च की है और इसने काफ़ी डेटा एनालिसिस किया है। और अगर जो हम इसमें अगर जिसके हम रिप्लाई देखें तो यहाँ पे बहुत सारे रिप्लाई भी हैं जो पॉपुलर यूट्यूब यहाँ पे इन्फ्लुएंसर यहाँ पे क्रिप्टो हनुमान की तरफ से देख सकते हैं ट्वीट किया गया। इन्होंने एक ट्वीट यहाँ पे अगस्त 10 2022 को किया था कि Bitbns के पास कोई पैसा नहीं है, वो यहाँ पे लोगों के विड्रॉल रोक रहे हैं, ऐसा इन्होंने कहा था। तब के टाइम पे यहाँ पे उन्होंने कहा था। तो अगर जो हम बात करें पहले जो भी र्यूमर्स हुए थे, यहाँ पे लोग कह रहे थे जब इन्होंने ट्वीट किया था यहाँ पे अगस्त 2022 में, तो तभी यहाँ पे Bitbns की तरफ से कोई क्लेरिफिकेशन ट्वीट नहीं आया है। और यही जो मेन रीज़न है लोगों का ट्रस्ट और कम करता है कि अगर जो कोई भी र्यूमर, कोई भी निगेटिव ट्रेंड चल रहा है तो Bitbns की तरफ से कोई यहाँ पे क्लेरिफिकेशन ट्वीट नहीं आते, कोई ऑफिशियल ट्वीट नहीं आते। और यहाँ पे दूसरा बड़ा सवाल कि Bitbns जो है अपना proof of reserves यहाँ पे शेयर नहीं करता। जब से एफ टी एक्स कोलैप्स हुआ है और लोगों के यहाँ पे फंड सब डूब गया था, तब से proof of reserve सारे exchange यहाँ पे शेयर करना स्टार्ट कर दिया। हम बात करें Wazirx ने भी कर दिया, कॉइनडीसीएक्स ने भी कर दिया और सारे एक्सचेंजेस ने अपना proof of reserve यहाँ पे शेयर किया। पर अभी Bitbns ने अपना proof of reserve share नहीं किया। तो ये भी सबसे बड़ा यहाँ पे क्वेश्चन है जो बार बार यहाँ पे users Bitbns से पूछते हैं कि ये proof of reserve share कीजिए, proof of reserve share कीजिए। तो यहाँ पे अभी तक Bitbns ने यहाँ पे कोई proof of reserve share नहीं किया है। अगर जब हम यहाँ पे देखें Binance ने अपना proof of reserve share किया है, तो proof of reserve का यहाँ पे मतलब ये है कि आप जो क्रिप्टो यहाँ पे होल्ड करते हो, जो exchange पे बाई सेल करते हो, वो एक्चुअली में वो रियल है कि नहीं, कोई फेक तो नहीं है यहाँ पे। उनका कहने का मतलब ये है, तो उनका कहने का मतलब है कि उसके पास उसके रिज़र्व हैं, वो अपने वॉलेट के यहाँ पे प्रूफ शेयर करे, अपने पब्लिक एड्रेस यहाँ पे शेयर किए। तो यहाँ पे Binance ने शेयर किया था, उसके पास 69 बिलियन डॉलर यहाँ पे proof of reserves हैं। और उसने ये भी शेयर किया उसके पास यहाँ पे एक बिलियन डॉलर एडिशनल यहाँ पे रिजर्व हैं, जो कि अगर जो यहाँ पे कुछ हो जाता है, कोई सिक्योरिटी ब्रीच हो जाता है, तो यहाँ पे उसको ठीक करने के लिए उसके पास यहाँ पे एक बिलियन डॉलर यहाँ पे एडिशनल proof of reserves हैं। तो जहाँ पे इतने बड़े बड़े एक्सचेंजेस यहाँ पे proof of reserve share कर रहे हैं, वहीं पे Bitbns यहाँ पे उसने कुछ अभी यहाँ पे शेयर नहीं किया है, कुछ भी यहाँ पे पब्लिक नहीं किया है। तो यहाँ पे ये एक बड़ा रीज़न हो जाता है कि लोगों का Bitbns के प्रति और यहाँ पे थोड़ा ट्रस्ट कम होता है। तो ओवरऑल बात करें, इसने जो यहाँ पे एलिगेशन लगाए हैं वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे प्रूव्ड नहीं होते।
इसने एक डेटा एनालिसिस करके इसने गेस किया है, पर यहाँ पे और भी कई छोटे छोटे सवाल हैं जो लोगों के यहाँ पे कमेंट करते रहते हैं कि हमारा जो फ़ंड है वो विड्रॉल नहीं होता, किसी का फ़ंड यहाँ पे दो दो महीने लग जाता है विड्रॉल होने में, किसी का यहाँ पे INR अभी विड्रॉल ही नहीं हुआ। तो ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे Bitbns पे यहाँ पे सवाल खड़ा करती हैं कि यहाँ पे Bitbns के साथ एक्चुअली में क्या हो रहा है, Bitbns अपने प्रूफ ऑफ रिजर्व क्यों नहीं शेयर कर रहा है और यहाँ पे इस ट्वीट का मतलब क्या है, वो यहाँ पे जवाब दे। तो इसके कुछ ही घंटे बाद यहाँ पे गौरव ढाके जो कि यहाँ पे Bitbns के CEO हैं, उनका ट्वीट आ गया। वो यहाँ पे आज शाम को आस्क मी एनीथिंग करेंगे, आप उनसे भी यहाँ पे कुछ भी पूछ सकते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ पे तीन ही सबसे मोस्ट ऑफ क्वेश्चन होंगे जो कि यहाँ पे पॉपुलर यूट्यूबर आदिल सिंह ने कमेंट करके रखे हैं। What was the remain reason of the maintenance on एक दो दो हज़ार बाईस, और जो सबसे बड़ा रीज़न है और जो सबसे बड़ा रीज़न है वो अपने प्रूफ ऑफ रिजर्व यहाँ पे क्यों नहीं शेयर कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे नाइट में यहाँ पे क्या होता है। इसके रिगार्डिंग यहाँ पे अगर जो कोई अपडेट होता है तो मैं यहाँ पे आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूँगा। टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिएगा, इस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अपनी अगली किसी नई वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।